ब्रजभूषण शरण सिंह मामले में ब्रजभूषण के खिलाफ बड़ा खुलासा विनेश और साक्षी ने किया। बड़ी हिम्मत दिखाई खुलासा करने की, जिसकी वजह से जनता के बीच अपनी बात रखते नजर आए। और इन सब के बीच जिस तरीके से विनेश और साक्षी ने यहाँ पर तमाम बातें जनता के बीच साफ तौर पर रखी, ये काफ़ी ज़्यादा चौंकाने वाला था। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि कहीं ना कहीं जो कुछ भी हुआ, ब्रजभूषण ने जो कुछ भी किया, बहुत ही ज़्यादा मतलब ऐसी घटना थी जिसको बार बार नहीं बताया जा सकता। तो इन सब के बीच लगातार यहाँ पर चर्चाएं बनी हैं कि आखिर कैसे इस मामले पर न्याय मिलता नजर आएगा इन पहलवानों को। अब दूसरी तरफ ब्रजभूषण ने विनेश और साक्षी को फंसाने के लिए ही कई सारे चक्रव्यूह तैयार कर लिए हैं, कई संतों को तैयार किया है। पाँच जून को बड़ी रैली होगी, ऐसी खबरें हैं, और उसी रैली के जरिए इन पहलवानों को फंसाने की कोशिश रहेगी। साथ ही साथ यहाँ पर यह भी बातें निकलकर सामने आई हैं कि जिस तरीके से विनेश और साक्षी ने जो जो बातें करी, पहले ब्रजभूषण ने साफ कहा कि आप तस्वीरें देख सकते हैं, साक्षी मलिक मेरे से कैसे गले लग रही हैं। पहले विनेश फोगाट मेरे घर आया करती थी, साथ बैठा करते थे, बात हुआ करती थी आगे भविष्य को लेकर, लेकिन आज यही पहलवान मेरे खिलाफ तमाम बातें कर रहे हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा दुख दर्द पहुंचाता है। ब्रजभूषण कह रहे थे कि मतलब जिनके लिए मैंने अपने जेब से पैसे लगाए, जिन पहलवानों की तरक्की के लिए, आज वही पहलवान धरने पर बैठ के मेरे खिलाफ कई बातें कर रहे हैं। ब्रजभूषण ने यह भी कहा कि एक समय पर ये मेरे पैर छूते थे, आज ये बता रहे हैं कि मैं इनको छूता था गलत गलत जगह पर। तो दख दुख दर्द काफ़ी हो रहा है ये सारा मामला सुनने के बाद। लेकिन ब्रजभूषण ने इस मामले पर साफ तौर पर कर दिया है कि पहलवान जो भी बोल रहे हैं झूठ बोल रहे हैं। इस बीच ये बड़ा खुलासा हुआ कि जो नाबालिग महिला पहलवान है, जिसको लेकर विनेश और साक्षी बार बार ये कह रहे हैं कि इसके खुलासे से तो कम से कम पॉक्सो एक्ट के तहत अभी तक तो गिरफ्तारी हो जानी चाहिए थी, बावजूद इसके अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई। तो विनेश और साक्षी को फंसाने के लिए ब्रजभूषण कई चाल चल रहे हैं। खबरें निकलकर सामने आई कि जो पहलवान है नाबालिग, उसकी उम्र गलत बताई गई है। अब गलत उम्र बताई गई है तो हो सकता है कि साक्षी और विनेश फंसते नजर आएं। लेकिन देखते हैं, साक्षी और विनेश में बड़ी हिम्मत है, साफ नजर आ रहा है जिस तरीके से सड़कों पर लड़ती नजर आई थी। किसी ने यह भी कहा था ट्वीट करके सोशल मीडिया पर कि जो पहलवान अपनी सुरक्षा के लिए पुलिस से लड़ जाती है, अपने लिए दस दस पुलिसकर्मियों को एक साथ यहां पर धूल चटाती नजर आ रही है, उनको पटखनी देती नजर आ रही है, पंद्रह बीस पुलिसकर्मी एक साथ मिलकर उनको पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो क्या यही पहलवानों के साथ पैंसठ साल का ब्रजभूषण उनके साथ छेड़छाड़ करता था और ये होने देते थे? सवाल कई सारे खड़े हो रहे हैं। देखते हैं इस मामले पर आए क्या खुलासा होता है। बने रहे चैनल के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।